गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे Fourier analysis of half wave rectifier. तो अब हाफ वेव रेक्टिफायर क्या होता है? हाफ वेव रेक्टिफायर एक ऐसा डिवाइस है जो एसी को डीसी में कन्वर्ट करने के काम आता है। अब एसी क्या होती है? AC means alternating current and DC is direct current. तो एसी में आपके पास क्या होगा? एसी में क्या होगा आपके पास कि जो आपकी करंट की साइकिल है वो अल्टरनेटिवली चेंज होगी। डायरेक्ट करंट में क्या होगा, वो अल्टरनेटिवली चेंज नहीं होगी, केवल उस आपको क्या मिलेगा, अपर हाफ मिलेगा, लोअर हाफ उसका नहीं मिलेगा। अब जो रेक्टिफायर्स होते हैं वो क्या होते हैं हमारे पास दो तरह के होते हैं, एक तो हाफ वेव रेक्टिफायर और एक full wave rectifier. Half wave rectifier क्या होता है? हाफ वेव रेक्टिफायर जो आपकी एसी की हाफ साइकिल को तो एज it is रखता है और अगली जो चेंजिंग साइकिल है ना, जो नेक्स्ट साइकिल है, उसको क्या कर देता है, जीरो कर देता है। तो ऊपर वाली साइड आपको क्या मिलेगा, जैसे इस ग्राफ में हमारे पास दिखाई दे रहा है फिगर 2.9 में केवल आपको एक्स एक्सिस पे पॉजिटिव वाई के लिए वैल्यूज़ मिल रही है, नेगेटिव वाई के लिए वैल्यूज़ नहीं मिल रही, ठीक है। तो उसने नेगेटिव वाई की जो अल्टरनेटिंग में तो क्या होता है कि हाफ साइकिल के बाद वो अपनी डायरेक्शन को करंट चेंज कर लेता है, तो जो चेंज करता है डायरेक्शन को इस, इस हाफ वेव रेक्टिफायर क्या करता है, उसको नीचे वाली साइकिल को ज़ीरो कर देता है। तो आपको केवल हाफ साइकिल के लिए वैल्यू मिलेगी, अगली हाफ में आपकी वैल्यू क्या रहेगी, ज़ीरो रहेगी, ठीक है। अब फुल वेव रेक्टिफायर क्या होता है, फुल वेव रेक्टिफायर क्या करेगा, अगले हाफ को, जब हम फुल वेव रेक्टिफायर पे आएंगे जब देखेंगे कि अगले हाफ को भी क्या कर देगा, वो कन्वर्ट कर देता है किसमें, पॉजिटिव साइकिल में। तो अगले हाफ के लिए भी उसमें क्या मिलेगी, पॉजिटिव साइकिल ही मिलेगी, ठीक है। तो ये हमारे पास आउटपुट हो गया हाफ वेव रेक्टिफायर का। अब हमें क्या करना है, इसका फोर, हमारा काम क्या है यहाँ पे, इसका Fourier Analysis करने का। तो Fourier Analysis के लिए हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, किसी चीज़ का अगर हमें Fourier Analysis करना है तो उसके लिए सबसे पहला काम तो हमारे पास क्या होता है कि फंक्शन लिखने का, कि अभी हम फंक्शन लिखेंगे कि इसके लिए फंक्शन की क्या वैल्यू होगी। फंक्शन लिख लिया, फंक्शन लिखने के बाद हम देखेंगे कि वो फंक्शन डिरिचलेट कंडीशंस को सेटिस्फाई कर रहा है या नहीं कर रहा। उसके बाद अगर वो डिरिचलेट कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है तो that means we can expand it as sine and cosine series और we can do Fourier expansion for this. तो अब उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, इसको फोरियर सीरीज को यूज़ करके एक्सपेंड कर सकते हैं इस फंक्शन को। तो अब पहली स्टेप पे हम जाते हैं कि फंक्शन लिखते हैं, ठीक है। तो अब फिगर देख के हमें पता लग रहा है कि जीरो से पाई तक तो हमारे पास कुछ वेरिएशन हो रहा है, ठीक है, और पाई से टू पाई पे हमारे पास क्या है, ज़ीरो वैल्यू मिल रही है किसकी, फंक्शन की या फिर वाई एक्सिस पे ज़ीरो वैल्यू हमें मिल रही है। तो अब हमारे पास इसका पीरियड हो गया जीरो से टू पाई, और टू पाई के बाद ये अपने आप को रिपीट करता चला जाएगा, मतलब टू पाई से थ्री पाई फिर कुछ वेरिएशन मिलेगा और थ्री पाई से फोर पाई फिर इसकी वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी। तो एक पीरियड के लिए हमें क्या लिखना है, फंक्शन। तो हमारा पाई से टू पाई तो फंक्शन की, अगर फंक्शन हम ई एक्स मानते हैं तो पाई से टू पाई तो हमारे पास क्या हो गया, जैसे यहाँ पे लिख रखा है, अगर x की जगह आप ओमेगा टी भी लिख सकते हो, तो अगर आप एंगल को ओमेगा टी मानते हो तो ओमेगा टी की वैल्यू पाई से दो पाई के बीच में, for the value of omega t between pi and two pi the function E omega t is zero, कि इस फंक्शन ओमेगा टी की वैल्यू क्या है, ज़ीरो है। लेकिन ज़ीरो से पाई के बीच में क्या है, एक साइन वेव की तरह इसका वेरिएशन हो रहा है, और वेरिएशन मैक्सिमम एम्पलीट्यूड किसका है, कितना है इसका, यहाँ पर ई नोट है। मैक्सिमम देख, देख के, देख के हमें पता लग रहा है कि मैक्सिमम एम्पलीट्यूड कितना है फिगर 2.9 में ई नोट मैक्सिमम एम्पलीट्यूड है। और इस मैक्सिमम एम्पलीट्यूड के साथ अगर हम क्या कर दें, साइन थीटा को मल्टी या साइन एक्स या साइन ओमेगा टी को मल्टीप्लाई कर दें तो हमें क्या मिल जाएगा, जिस तरह का ग्राफ ये है इस तरह की वैल्यू मिल जाएगी। तो इसलिए इसका फंक्शन क्या हो जाएगा, ई ओमेगा टी किसके इक्वल होता है, E naught sine omega t के इक्वल हो जाएगा। फोर जीरो से पाई के बीच में ओमेगा टी की value between zero to pi हमारे पास फंक्शन ई ओमेगा टी किसके इक्वल आ जाएगा, E naught sine omega t. क्योंकि देख के पता लगा है कि पहले हाफ में हमें साइन वेव मिल रही है और साइन वेव का मैक्सिमम एम्पलीट्यूड, वैसे साइन थीटा की मैक्सिमम वैल्यू वन होती है, ले, लेकिन यहाँ पर मैक्सिमम एम्पलीट्यूड हमें मिल रहा है ई नोट। That means हमें क्या करना पड़ेगा, अगर इस साइन को हम ई नोट के साथ मल्टीप्लाई कर दें तो हमारे पास क्या मिल जाएगा, ये फंक्शन मिल जाएगा। तो ऐसे करके हमने फंक्शन निकाल लिया और हमारे फंक्शन की वैल्यू हो गई। अगर हम ओमेगा टी की टर्म्स में लिखें तो ई ओमेगा टी किसके इक्वल हो गया, E naught sine omega t between omega t, four omega t between zero and pi, and E omega t is equal to zero for omega t between pi and two pi. अब इस ओमेगा टी की जगह हम x भी पुट कर सकते हैं, तो हम क्या कर लेते हैं, ओमेगा टी को x मान लेते हैं, तो हमारा फंक्शन क्या बन जाएगा, E x is equal to E naught sine x for x between zero and pi and E x is equal to zero for x between pi and two pi. तो that means अब हमने फंक्शन लिख लिया, पहला स्टेप हमारा पूरा हो गया। अगर किसी चीज़ का Fourier Analysis हमें करना है तो पहला काम क्या था, अगर हमारे पास उसका ग्राफ है तो हम क्या करें, उसका फंक्शन लिख लिया। अब हमने क्या कर लिया, फंक्शन लिख लिया, फंक्शन आ गया हमारे पास ये। अब फंक्शन को हमें चेक करना है कि ये फंक्शन डिरिचलेट कंडीशंस को सेटिस्फाई करता है या नहीं करता। तो ये ग्राफ देख के भी हमें पता लग रहा है कि इसकी वैल्यू ना तो ये मल्टी वैल्यूड फंक्शन है, क्योंकि एक x के लिए आपको एक से ज़्यादा y की वैल्यू नहीं मिल रही। यहाँ पे कोई भी x check कर लो, उस x के कोरस्पॉन्डिंग आपको एक ही y की वैल्यू मिलेगी, एक x से कोरस्पॉन्डिंग ज़्यादा, एक से ज़्यादा y की वैल्यूज नहीं मिलेंगी। इसका मतलब ये फंक्शन सिंगल वैल्यूड है। उसके बाद इस फंक्शन के अंदर जो आपकी ई एक्स की वैल्यू है वो किसी भी वैल्यू पे इन्फिनाइट नहीं हो रही, क्योंकि साइन थीटा कभी भी इन्फिनाइट नहीं होता, साइन की वैल्यू ज़ीरो से वन के बीच में रहती है। तो साइन की वैल्यू ज़ीरो से वन के बीच में रहेगी और साइन थीटा इन्फिनाइट नहीं होगा। That means आपके पास क्या हो जाएगा कि फंक्शन की फाइनाइट वैल्यू होगी। दूसरी कंडीशन भी सेटिस्फाई होगी। तीसरी कंडीशन थी हमारे पास कि इसमें फाइनाइट नंबर ऑफ डिसकंटिन्यूटीज हो और फाइनाइट नंबर ऑफ मैक्सिमा और मिनिमा हो। तो डिसकंटिन्यूटीज भी फाइनाइट, एक ही डिसकंटिन्यूटी आ रही है। जब पाई की वैल्यू हो रही है तो पाई से टू पाई पे वो ज़ीरो हो रहा है, तो वो ट्रेंड को छोड़ के उसकी वैल्यू कैसी हो रही है, पाई पे डिसकंटिन्यूस। और मैक्सिमा और मिनिमा की बात करें तो मैक्सिमा तो आपको मिल रहा है किस पे, जब वैल्यू आपकी ई नोट हो रही है, मैक्सिमम साइन थीटा की वैल्यू जब मैक्सिमम हो रही है, और मिनिमा आपको ज़ीरो पे मिल रहा है। तो मैक्सिमा मिनिमा भी कितने हैं, फाइनाइट है, उसको आप काउंट कर सकते हो। एक पीरियड के अंदर एक मैक्सिमा और एक मिनिमा आपको मिल रहा है यहाँ पे। तो तीसरी कंडीशन, तीसरी डिरिचलेट कंडीशन भी यहाँ पे क्या हो रही है, सेटिस्फाई हो रही है। अगर तीसरी कंडीशन भी सेटिस्फाई हो रही है that means हम इस फंक्शन को with the help of Fourier series expand कर सकते हैं। अब हमारे पास क्या आ जाता है काम की फोरियर सीरीज की तरह इसको एक्सपेंड किया जा सकता है। That means this function E x can be written as a naught plus summation n is equal to one से infinity a n cos n x plus b n sine n x. अब नेक्स्ट काम क्या है हमारा, अब हमें करना क्या है, that means इसको कर सकते हैं। अब काम है ए नोट ए एन और बी एन निकालने का, और हमें पता है पहले भी हम देख चुके हैं कि ए नोट निकालेंगे तो ए नोट की वैल्यू क्या होगी, अगर पीरियड आपका जीरो से टू पाई के बीच में है तो ए नोट किसके इक्वल होगा, a naught is equal to one by two pi zero से two pi E x d x, zero से two pi E x d x. अब इसी चीज़ को यहाँ पे इन्होंने डायरेक्ट लिख दिया कि जो ए नोट की वैल्यू है वो क्या होगी, zero to pi to zero to two pi E x d x. लेकिन अब हमारे पास जो ई एक्स है वो दो पार्ट्स में डिवाइडेड है। पहले हाफ पीरियड के लिए तो उसकी, उसका एक ट्रेंड है और दूसरे हाफ के लिए उसका दूसरा ट्रेंड है। तो अब हम क्या करेंगे, इस लिमिट्स को भी दो हाफ में डिवाइड कर लेंगे और इन्होंने डायरेक्ट हाफ दो हाफ में डिवाइड करके और वैल्यू पुट कर दी। तो ए नोट की वैल्यू किसके इक्वल हो जाएगी, जो वन बाई टू पाई तो बाहर है ही, अब ई नोट क्या है, कांस्टेंट ई नोट बाहर निकल गया, जीरो से pi sine x d x हो गया plus E naught by two pi, और दूसरे हाफ के लिए ई एक्स की वैल्यू जीरो है तो जीरो डी एक्स पाई से टू पाई के बीच में, जहाँ पे वैल्यू जीरो थी उस इंटीग्रेशन की वैल्यू तो क्या हो गई जीरो, और इधर बच गया E naught by two pi minus cos x limit, क्योंकि साइन का इंटीग्रेशन क्या हो गया माइनस कोस एक्स और लिमिट बन गई जीरो टू पाई। और जब आप इस लिमिट्स को पुट करोगे जीरो टू पाई को, को माइनस कोस पाई माइनस माइनस कोस ज़ीरो क्या बन जाएगा, प्लस कोस ज़ीरो बन जाएगा, और ये वैल्यू हो जाएगी कोस पाई की वैल्यू होती है माइनस वन और माइनस साइन पहले मल्टीप्लाइड है तो that means ये हो गया माइनस माइनस इंटू प्लस हो गया, तो ये बन गया E naught by two pi one plus one किसके इक्वल हो गया, ई नोट बाय पाई के। तो हमारे पास ए नोट की वैल्यू यहाँ से कितने निकल के आई, ए नोट की वैल्यू निकल के आई ई नोट बाय पाई के। अब उसके बाद हम निकालेंगे ए एन। अब ए एन किसके इक्वल होता है, A N is equal to, अगर पीरियड आपका जीरो से पाई टू पाई है तो A N is equal to one by pi zero से two pi sine x cos n x, sorry A N किसके इक्वल होगा, वन बाय पाई जीरो से pi E x cos n x d x. अब ई एक्स की वैल्यू क्या है आपके पास, दो पार्ट्स में, पहले हाफ के लिए तो ई नोट साइन एक्स और दूसरे हाफ के लिए जीरो। तो पहले के लिए जब आप E naught sine x put करोगे तो ई नोट बाहर निकल जाएगा क्योंकि ई नोट कांस्टेंट है, तो क्या बन गया ई नोट बाय पाई, क्या बन गया ये E naught by pi sine x cos n x d x plus E naught by pi, pi से two pi limit zero into cos n x d x. अब जीरो के साथ कुछ चीज़ मल्टीप्लाइड में है तो वो क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो इसका मतलब बच गया क्या आपके पास, ई नोट बाय पाई जीरो से pi sine x cos n x d x. अब आपके पास ये बन गया साइन ए कोस बी। तो साइन ए कोस बी का आपके पास फॉर्मूला होता है two sine A cos B is equal to sine A plus B plus sine A minus B. तो ये क्या हो जाएगा, ई नोट बाई पाई तो बाहर है ही जीरो से पाई। अब साइन ए, ए क्या है आपके पास वन, भाई साइन एक्स, ए क्या है एक्स और बी क्या है एन एक्स, तो ये क्या बन जाएगा sine n plus one x, और प्लस था ना बीच में यहाँ पे, तो ये बन जाएगा, अब एक स्टेप इन्होंने डायरेक्ट लिख दी यहाँ पे, तो ये क्या बन जाएगा plus sine A minus B था तो ये बन जाएगा प्लस साइन ए क्या है आपके पास एक्स माइनस एन एक्स, और एक्स कॉमन निकल गया तो वन माइनस एन हो गया, और उस वन माइनस एन का इन्होंने माइनस कॉमन ले लिया, वो बन गया एन माइनस वन, और साइन का अंदर माइनस होता है तो वो कहाँ निकल आता है, माइनस बाहर आ जाता है। तो ये वैल्यू आपके क्या बन गई, minus sine n minus one x divided by two, क्योंकि ये टू यहाँ पे था, यहाँ पे जो आप इक्वेशन देख रहे हो ना सामने, ये A N is equal to E naught by pi sine x cos n x d x, इसमें टू का मल्टीप्लिकेशन नहीं है, इसलिए इसका मतलब जो हमने आपने ये आइडेंटिटी यूज़ करी, इसमें लेफ्ट हैंड साइड से जो ये two sine A cos B आपने यूज़ किया, ये लेफ्ट हैंड साइड से टू राइट हैंड साइड में नीचे चला जाएगा, तो इसलिए डिवाइडेड बाई टू हो गया।
प्लस ज़ीरो किस लिए आपका ज़ीरो, क्योंकि ये वाला जो इंटीग्रल है आपका ऊपर वाली इक्वेशन में वो zero into cos n x d x था, उसका टोटल क्या बन चुका है, ज़ीरो बन चुका है। अब नेक्स्ट स्टेप में आपके पास क्या हो जाएगा, E naught by two pi. अब हमने क्या कर दिया, इसको इंटीग्रेट कर देते हैं, साइन का इंटीग्रेशन कोस, तो ये बन जाएगा साइन का इंटीग्रेशन माइनस कोस, ये बन जाएगा minus cos n plus one x divided by n plus one. अगले का माइनस साइन का साइन का माइनस कोस बनेगा और माइनस माइनस प्लस बन जाएगा, तो ये बन जाएगा plus cos n minus one x in divided by n minus one, और ये लिमिट ज़ीरो से लेकर आपकी पाई तक। और ये क्या हो जाएगा नेक्स्ट स्टेप में आपके पास, फिर जब आप लिमिट्स पुट करोगे तो ये हो जाएगा E naught by two pi minus cos n plus one x की जगह पुट कर दिया pi divided by n plus one, minus क्या हो जाएगा ये माइनस माइनस इसमें पहले ही मल्टीप्लाइड है तो वो माइनस माइनस प्लस बन जाएगा, और कोस जीरो, कोस जीरो की वैल्यू कितनी होती है वन, एक्स की जगह जब जीरो पुट करेंगे तो कोस जीरो हो जाएगा, जीरो की वैल्यू, कोस जीरो की वैल्यू क्या होती है वन, तो ये बन जाएगा one by n plus one. Next step में प्लस अब अगले के लिए क्या हो जाएगा cos n minus one pi divided by n minus one, और माइनस में क्या है कोस की एक्स की जगह आप पुट करोगे जीरो कोस जीरो वन, तो ये बन जाएगा minus one by n minus one. तो अब आप जो ये one by n plus one और one by n minus one है इसको एक साइड में कर लिया और ये बच बन गया आपके पास लास्ट लाइन में cos sorry E naught by two pi minus cos n plus one pi divided by n plus one plus cos n minus one pi divided by n minus one plus one by n plus one minus one by n minus one. तो ये आपके पास यहाँ पे ये वैल्यू इसकी बन गई। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, जो n minus one by n minus plus one था और minus one by n minus one था, इसको सोल्व कर लेंगे। जब इसका एलसीएम लेंगे तो ये बन जाएगा नीचे n plus one into n minus one, ऊपर बन जाएगा n minus one minus n minus one, तो माइनस प्लस एन से माइनस एन कैंसिल आउट हो गया और ये बच गया माइनस टू बाई, और नीचे जो n plus one into n minus one था वो बन गया एन स्क्वेयर माइनस वन, क्योंकि a plus b into a minus b किसके इक्वल होता है a square minus b square, तो इसलिए बन जाएगा फर्स्ट लाइन में टू, जो लास्ट आपकी टर्म बनेगी वो क्या बन जाएगी two by n square minus one, और पहले वाली तो एज it is रहेगी naught by two pi minus cos n plus one pi divided by n plus one plus cos n minus one pi divided by n minus one.
अब उसके बाद हम देखेंगे कि जो कोस एन प्लस वन की वैल्यू होती है वो कितनी होगी? कोस एन प्लस वन की वैल्यू क्या हो जाएगी? माइनस वन, क्योंकि कोस अल्टरनेटिव चलता है। कोस ज़ीरो की वैल्यू वन, कोस पाई की value minus one, cos two pi की वैल्यू वन, फिर माइनस वन, फिर वन, फिर माइनस वन। तो इसलिए क्या हो जाएगा, अगर कोस एन प्लस वन है और एन की वैल्यू वन से लेकर वन इन्फिनिटी तक जा रही है आपकी, तो जब एन की वैल्यू वन होगी तो ये बन जाएगा कोस वन की पावर, एन की वैल्यू वन होगी तो ये क्या बन जाएगा cos two pi, cos two pi के केस में वैल्यू होगी वन। जब एन की वैल्यू टू होगी तो ये बन जाएगा cos three pi, three pi के केस में वैल्यू होगी माइनस वन। तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं cos n plus one pi is equal to minus one two की पावर एन प्लस वन। जब एन की वैल्यू जैसे भी अकॉर्डिंगली जैसे भी जाएगी, एन की वैल्यू वन होगी तो ये क्या हो जाएगा माइनस वन टू की पावर टू, और माइनस टू वन टू की पावर टू का मतलब वन, माइनस वन का स्केयर का मतलब क्या हो जाएगा वन वैल्यू हो जाएगी। तो कोस जब एन की वैल्यू वन थी तो ये बनना था कोस टू पाई, तो वैल्यू वन हो रही थी, तो इसका मतलब हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं। ऐसे ही cos n minus one pi है तो उसको भी कैसे लिखा जा सकता है माइनस वन टू की पावर एन माइनस वन। अब इसमें देखना जब एन की वैल्यू वन है तो जब एन की वैल्यू वन होगी तो माइनस वन टू की पावर एन प्लस वन भी क्या होगा आपके पास ज़ीरो होगा, और एन माइनस वन टू की सॉरी जब माइनस वन टू की पावर एन प्लस वन कितना हो जाएगा माइनस वन का स्केयर मतलब वन वैल्यू आएगी। और जब एन की वैल्यू वन है तो उस टाइम पे माइनस वन टू की पावर एन माइनस वन कितना हो जाएगा one minus one zero, minus one two की power zero, minus one two की पावर ज़ीरो का मतलब हो गया आपका वन। जब एन प्लस वन एन की वैल्यू टू होगी, सॉरी एन की वैल्यू मान लो टू होगी, तो एन की वैल्यू टू होगी तो ये क्या बन जाएगा माइनस वन टू की power two plus one three, और माइनस वन की पावर थ्री का मतलब हो गया आपके पास माइनस वन। ऐसे ही माइनस वन टू की पावर एन माइनस वन क्या बन जाएगा एन इक्वल टू टू के लिए माइनस वन टू की power two minus one minus one two की power one, that means minus one two की पावर वन कितना हो जाएगा वन माइनस वन के इक्वल हो जाएगा। इसका मतलब क्या है कि हम वैसे भी देखेंगे तो जब n की वैल्यू जैसे भी जाएगी, अगर n की वैल्यू जो भी होगी उसके अकॉर्डिंगली माइनस वन, अगर n की वैल्यू अब यहाँ पे क्या है माइनस वन टू की पावर एन प्लस वन में अगर n की वैल्यू ओड है तो हमारे पास वैल्यू मिलेगी वन, और जब वैल्यू इवन है तो वैल्यू मिलेगी माइनस वन। ऐसे ही माइनस वन टू की पावर एन माइनस वन के केस में जब एन की वैल्यू आपके पास क्या है माइनस वन टू की पावर एन माइनस वन के केस में जब एन की वैल्यू आपकी ओड है तो उस केस में आपको वैल्यू मिलेगी इस टर्म की प्लस वन, और जब एन की वैल्यू इवन है तो क्या हो जाएगा, जैसे इवन आपकी वैल्यू चार है तो n minus one three, four minus one three बन जाएगी। ऐसे ही सिक्स है तो सिक्स माइनस वन फाइव बन जाएगी। अगर आपकी वैल्यू एट है, एट माइनस वन सेवन बन जाएगी। तो माइनस वन टू की पावर फाइव सेवन नाइन के लिए हमारे पास क्या मिलेगा, माइनस वन की पावर एन माइनस वन कितना हो जाएगा, ई वन नंबर के लिए, एन ई वन के लिए माइनस वन हो जाएगा। यहाँ से हम ये चीज़ देख सकते हैं कि हमारे पास जो माइनस वन टू की पावर एन प्लस वन है वो किसके इक्वल है, माइनस वन टू की पावर एन माइनस वन के है। That means cos n plus one pi किसके इक्वल है, cos n minus one pi के इक्वल है। तो जो आपके फर्स्ट लाइन में इक्वेशन थी इसमें आप क्या कर सकते हो, या तो इसको cos n minus one pi को क्या लिख लो, cos n plus one pi लिख लो, या cos n plus one pi को cos n minus one pi लिख लो। तो अब हमने यहाँ पे क्या लिख लिया, ये क्या बन गया हमारे पास नेक्स्ट लाइन में E naught by two pi cos n minus one pi. हमने क्या मान लिया, cos n plus one pi को क्या कि, किसके इक्वल मान लिया, cos n one minus one pi के इक्वल मान लिया, और इस cos n plus one pi को जो फर्स्ट लाइन में था इसको रिप्लेस कर दिया cos n minus one pi से, और अंदर बच गया आपके पास one by n minus one minus one by n plus one. तो पहला, पहले में क्या था, एन प्लस वन था और वो माइनस का साइन आ गया है तो इसलिए वो बन गया one by n minus one minus one by n plus one, और ये बन जाएगा आपके पास cos n minus one pi. और जब इसको आप सोल्व करोगे एन माइनस वन और एन प्लस वन को, तो ये बन जाएगा n plus one minus n plus one, तो ये बन जाएगा टू बाई और n minus one into n minus one हो जाएगा n square minus one. A, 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 A minus B into A plus B किसके इक्वल होता है हमारे पास, A square minus B square. तो ये, ये फाइनली बन जाएगी आपके पास two by n square minus one और माइनस में two by n square minus one जो पहले का था। तो अब इसमें आप क्या कर सकते हो, two by n square minus one को कॉमन निकाल सकते हो बाहर, तो ये बन जाएगा two E naught by two pi n square minus one, अंदर ब्रैकेट के बच गया cos n minus one pi minus one. और ये हम देखेंगे कि कोस एन माइनस वन की वैल्यू हम ऊपर भी डिस्कस कर चुके हैं कि अगर आपका एन ओड होगा तो इसकी वैल्यू किसके इक्वल हो जाएगी, वन के इक्वल हो जाएगी, और एन इवन होगा तो cos n minus one pi की वैल्यू किसके इक्वल हो जाएगी, माइनस वन के इक्वल होगी। तो जब इसकी वैल्यू वन के इक्वल होगी cos n minus one pi की, तो ये बन जाए इसकी कोस एन माइनस वन की एन माइनस वन पाई की जगह आ गया वन और वन माइनस वन बन गया ज़ीरो। तो इसका मतलब जब एन की वैल्यू ओड है तो ये टर्म सारी किसकी इक्वल होगी, ज़ीरो की, और जब एन की वैल्यू इवन है तो ये बन जाएगा minus one minus one minus one बन जाएगा टू माइनस टू, और वो माइनस टू ये बाहर वाली टर्म के साथ मल्टीप्लाई हो गए, मतलब जो नीचे टू है इसको कैंसिल आउट कर देगा, और ये टर्म बन जाएगी आपके पास minus two E naught divided by n square minus one pi, जब एन की वैल्यू कैसी है आपकी इवन है। तो ऐसा करके हमने ए एन को निकाल लिया। अब हमारे काम पास काम बचता है बी एन निकालने का। तो बी एन हमारे पास किसके इक्वल होगा, बी एन हमारे पास किसके इक्वल होगा, B N is equal to B N आपके पास किसके इक्वल हो जाएगा, E naught by pi zero से पाई, वही साइन ओमेगा टी, या तो उसको साइन एक्स मान लो या साइन ओमेगा टी। तो पहले हमने omega t into sine x d x लिख लिया, divided by E naught by, मतलब यहाँ पे क्या कर लिया हमने, इसको पीरियड में तोड़ के लिख लिया कि बेसिकली हमारे पास क्या होता है, अगर पीरियड हमारा जीरो से टू पाई के बीच में है तो क्या होती है बी एन की वैल्यू वन बाई पाई, जीरो से पाई, जीरो से टू पाई। अब यहाँ पे फंक्शन था हमारा ई एक्स, तो E x into sine n x d x हो जाएगा। अब उस, उस ई एक्स को हमने दो पार्ट्स में लिखा, एक तो जीरो से पाई और सेकंड हाफ लिखा पाई से टू पाई। जो पाई से टू पाई वाला हाफ है उसकी वैल्यू कितनी है, जीरो वैल्यू है, और जो जीरो से पाई वाला हाफ है उसकी वैल्यू कितनी है, sine omega t into sine, sorry उसकी वैल्यू कितनी है, E naught sine omega t है। तो ये बन जाएगा ई नोट बाई पाई बाहर निकल जाएगा, ये बन जाएगा जीरो से pi sine omega t sine n x d x plus E naught by pi. अब ई एक्स की वैल्यू यहाँ जीरो है तो zero into sine n x d x, तो ये जो इस लाइन में जो सेकंड टर्म बनी आपकी ये वाली तो क्या हो जाएगी, ज़ीरो हो जाएगी, ठीक है। और इसका मतलब ये आ गया आपके पास। अब आपने ओमेगा टी को एक्सपोर्ट कर दिया, E naught by pi zero से pi sine x sine n x d x plus second term तो आपकी ज़ीरो हो चुकी है। अब इसमें सोल्व करने के लिए हम इसको थोड़ा सा अलग तरीके से सोल्व करेंगे। हम इसको दो पार्ट्स में सोल्व करेंगे। एक तो पार्ट लेंगे हम जब एन की वैल्यू वन है, दूसरा लेंगे जब एन की वैल्यू ग्रेटर देन वन है। तो जब एन की वैल्यू वन होगी तो उस केस में क्या हो जाएगा आपके पास, बी वन बेसिकली क्या बनेगा, साइन एन की जगह हम क्या पुट कर देंगे, वन पुट कर देंगे, तो ये बन जाएगा B one is equal to E naught by pi zero से pi sine x into sine x d x. तो ये बन जाएगा E naught by two pi, ये बन जाएगा आपके पास। अब हम आपने क्या कर दिया, टू से ही नीचे मल्टीप्लाई कर दिया और टू से ही ऊपर कर दिया, तो जो sine sine x into sine x तो साइन स्क्वायर एक्स बन गया, और टू से मल्टीप्लाई किया और टू से डिवाइड किया तो बाहर बन गया E naught by two pi और अंदर बन गया two sine square x d x. ऐसा क्यों किया, क्योंकि साइन स्क्वायर आपके पास दो टू साइन स्क्वायर थीटा किसके इक्वल होता है, one minus cos two theta के इक्वल होता है। तो अब हम डायरेक्ट पुट कर देंगे उस आइडेंटिटी को। तो यहाँ पे जब आइडेंटिटी पुट करेंगे तो ये साइन स्क्वायर एक्स की जगह हम क्या पुट कर देंगे, one minus cos two x. तो ये हो जाएगा आपके पास E naught by two pi x minus sine, sorry ये बन जाएगा E naught by two pi zero से pi one minus cos two x into d x. और अब जब इसका इंटीग्रेट करें, इंटीग्रेशन करेंगे हम, तो आफ्टर इंटीग्रेशन ये वैल्यू बन जाएगी आपके पास E naught by two pi तो बाहर वन का इंटीग्रेशन आपका हो जाएगा x and cos two x का इंटीग्रेशन हो जाएगा sine two x by two, और लिमिट आपकी कितनी है ज़ीरो से पाई तक।
और जब आप लिमिट पुट करोगे तो यहाँ पे ये ना ऊपर माइनस पाई लिख रखा है, लिमिट ज़ीरो से पाई तक ही है, माइनस पाई नहीं हो, वैसे ही प्रिंटिंग मिस्टेक है। तो ये हो जाएगा is equal to E naught by two. जब आप एक्स की जगह पहले पाई पुट करोगे और फिर ज़ीरो पुट करोगे तो हो जाएगा पाई माइनस ज़ीरो, और साइन टू एक्स की जगह आप पुट करोगे तो क्या हो जाएगा minus sine two pi divided by two plus sine zero divided by two. तो यहाँ पे जब साइन टू पाई की वैल्यू भी कितनी होती है हमारे पास ज़ीरो, क्योंकि sine pi sine sine two pi sine three pi sine four pi सबकी वैल्यू कितनी होती है ज़ीरो के इक्वल होती है। तो ये साइन टू पाई और साइन ज़ीरो ये क्या हो जाएंगे ज़ीरो, तो यहाँ पे बचेगा अंदर केवल पाई, तो ये हो जाएगा बाहर जो E E naught by two pi था, पाई से पाई कैंसिल आउट हो जाएगा और फाइनली आपके पास बच जाएगा ई नोट बाई टू। और सेकेंडली फिर हम जब बी नोट की value n greater than one के लिए जब देखेंगे तो ये क्या हो जाएगा आपके पास E naught by pi zero से pi sine x into sine n x d x, और सेकंड टर्म तो हमारी ज़ीरो हो ही चुकी है क्योंकि सेकंड जो पाई से टू पाई के बीच में इंटरवल है उसमें आपकी एक्स की वैल्यू कितनी है ज़ीरो है। तो ये हो जाएगा आपके पास E naught by two pi zero से pi cos n minus one x minus cos n plus one x into d x. हमने क्या लगा दिया यहाँ पे साइन ए साइन बी की आइडेंटिटी लगा दी, और वो किसके इक्वल होती है आपके पास sine A minus B minus cos A plus B. ये लगाने के बाद जब आप इसको इंटीग्रेशन करोगे, इसका कोस का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा sine sine n minus one x divided by n minus one, और दूसरे कोस का भी क्या हो जाएगा आपके पास n cos n plus one का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा sine n plus one divided by n plus one into x. और जब लिमिट पुट करोगे ये बन जाएगा आपके पास E naught by two pi sine n minus one pi divided by n minus one minus sine zero divided by n minus one, और फिर सेकंड का minus sine n plus one pi divided by n plus one plus minus minus क्या हो जाएगा plus sine zero by n plus one. अब sine pi sine one pi हो, साइन टू पाई हो, साइन थ्री पाई हो, साइन फोर पाई हो, साइन सिक्स पाई हो, सभी की वैल्यू क्या हो जाती है ज़ीरो हो जाती है। साइन के साथ पाई आ गया, चाहे वो वन पाई है, चाहे टू पाई है, चाहे थ्री पाई है, इनकी वैल्यू कुछ भी है, सभी के लिए क्या हो जाएगी ज़ीरो वैल्यू हो जाएगी। तो यहाँ sine n minus one pi है, ये भी ज़ीरो, साइन ज़ीरो तो ज़ीरो होगा ही, sine n plus one pi भी ज़ीरो और साइन ज़ीरो भी ज़ीरो। इसका मतलब सभी की वैल्यू क्या हो गई ज़ीरो आ गई। तो ये बन गया E naught by two pi multiplied with zero, और फाइनली इसकी वैल्यू कितनी आ गई ज़ीरो। मतलब हमने क्या देखा यहाँ पे कि जो आपका ई नोट, जो आपका बी वन था उसकी वैल्यू तो हमारे पास निकल के आई ई नोट बाई टू, और बी For n greater than one हमारे पास क्या निकल के आया, ज़ीरो वैल्यू निकल के आई। और इसी चीज़ को अगर हम ये जो हमने जनरल एक्सप्रेशन निकाल लिया ना, is equal to E naught by two pi sine n minus one pi n minus one minus sine zero by n minus one, इसके लिए अगर हम एन की वैल्यू को क्या करेंगे, एन की वैल्यू वन के लिए अगर इसकी इसी से निकालना चाहे वैल्यू तो ये बन जाएगा E naught by two pi pi sine n minus one pi divided by n minus one pi, और जो एन माइनस वन पाई और divided by n minus one था, वन माइनस वन ज़ीरो और ऊपर भी साइन जीरो की वैल्यू ज़ीरो, तो ये ज़ीरो बाई ज़ीरो फॉर्म बन जाएगी। ठीक है, तो हमें यहाँ पे क्या लगानी पड़ेगी, फिर लिमिट लगानी पड़ेगी, limit n tends to one sine n minus one pi n minus one pi, और इसकी वैल्यू साइन एक्स, अगर limit x tends to zero sine x by x होता है तो उसकी वैल्यू कितनी होती है, वन। तो यहाँ पे sine n tends to one, ये एन टेंड्स टू वन इस ऊपर वाले को भी ज़ीरो बना रहा है और नीचे वाले को भी ज़ीरो, तो इसलिए इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन हो जाएगी। और ये भी यहाँ से भी आपका जो आपका बी वन की वैल्यू है वो ई नोट बाई टू ही निकल के आएगी। अब इसके लिए हमारे पास final expression for half wave rectifier किसके इक्वल आ गया, E naught by pi plus E naught by two, क्योंकि जो आपका जो सेकंड टर्म थी जो यहाँ पे ना जो जो हमारा ये था ई एक्स हमारे पास था, E A naught plus summation n is equal to one से infinity n cos n x plus B n sine n x, तो इसमें जो आपकी साइन साइन की जो बी वन की वैल्यू हमारे पास ई नोट बाई टू निकल के आई थी, तो sine for n is equal to one ये क्या बन जाएगा, B one into sine x. तो बी वन की वैल्यू आई आपके पास ई नोट बाई टू और साइन एक्स बच गया साथ में, तो इसलिए यहाँ पे आपके पास क्या आ गया, ये आ गया E naught by two sine x minus, फिर उसके लिए जो आपकी ए एन की वैल्यू निकल के आई थी, जो ए एन हमने निकाला था यहाँ पे, ए एन हमारा जो निकल के आया था वही ए एन की वैल्यू, ए एन की जो निकल के आई थी ना minus two E naught divided by n square minus one की पावर पाई, और एन की वैल्यू जब वन होगी टू होगी, मतलब n n is an even integer, even के लिए क्या हो जाएगी, एन की वैल्यू टू होगी, ये फोर होगी, सिक्स होगी, तो जब टू होगी तो ये हो जाएगा two square four minus one that means three minus two E naught by three pi. तो जब इसको किसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे हम, कोस थीटा के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बन जाएगा हमारे हमारे पास minus two E naught by pi तो बाहर निकल जाएगा, अंदर बच जाएगा one by three cos two omega t plus one by fifteen cos four omega t and so on.
अब इस एक्सप्रेशन में हम देखेंगे कि हमारे पास जो E naught by two E naught by pi है, ये तो डीसी कंपोनेंट को रिप्रेजेंट कर रहा है क्योंकि इसके साथ कोई भी एंगल मल्टीप्लाइड नहीं है, तो ये तो प्योरली डीसी कंपोनेंट है। और जो ये E naught sine omega t और cos two omega t, cos four omega t, ये टर्म्स किसको रिप्रेजेंट कर रही हैं कि इस डीसी के अंदर कुछ एसी कंपोनेंट भी बच गया है। तो अब हम क्या करेंगे, रिपल फैक्टर निकालेंगे। रिपल फैक्टर बेसिकली क्या नि, नि, किस लिए निकालते हैं हम कि जो हमने एसी को डीसी में कन्वर्ट किया, उस डीसी में कन्वर्ट करने के बाद डीसी के अंदर कितना एसी का कंपोनेंट बच गया। तो रिपल फैक्टर किसके इक्वल होता है, AC voltage in rectified voltage divided by DC voltage in rectified. ये किसके इक्वल हो जाएगा, R M S value of AC component in output divided by DC value of component. तो E dash R M S divided by E D C के इक्वल हो जाएगा। और जो आपका जो फाइनल वोल्टेज आपको मिली उसमें ए सी भी है और डी सी भी है, उसकी आर एम एस वैल्यू किसके इक्वल होती है, E R M S square is equal to E D C square plus E dash R M S square. और E dash R M S square क्या है कि जो आपको डी सी मिला, फाइनल आउटपुट मिला, उस आउटपुट में जो ए सी कंपोनेंट है, प्योरली ए सी कंपोनेंट, उसकी आर एम एस वैल्यू। तो यहाँ से E dash R M S किसके इक्वल हो जाएगी, E R M S square minus E D C square का अंडर दी रूट. और यहाँ से आपका रिपल फैक्टर किसके इक्वल था, E dash R M S divided by E D C. और E dash R M S की जगह हमने वैल्यू पुट कर दी under the root E R M S square minus E D C square divided by E D C square. और जब हमने क्या किया, इसका इसको ई डी सी स्केयर से अलग अलग कर लिया तो ये बन गया E E R M S square divided by E D C square minus one की पावर वन बाई टू। अब उसके बाद क्या हो जाएगा आपके पास, जो ई आर एम एस होती है, जो आपका फाइनल आउटपुट आया, उसकी आर एम एस वैल्यू किसके इक्वल होती है, ई नोट बाई टू के इक्वल होती है। तो जब आप वैल्यू पुट करोगे ई आर एम एस की जगह ई नोट बाई टू का होल स्क्वायर और डिवाइडेड बाई ई नोट जो आपका ई डी सी आया था वो किसके इक्वल था, ई नोट बाई पाई के इक्वल था। इक्वेशन 2.20 देखो, जो फर्स्ट टर्म है हमने बोला था वो किसको रिप्रेजेंट कर रही है, केवल डी सी कंपोनेंट को, वो ई नोट बाई पाई के इक्वल था। तो हम इसको वैल्यू को पुट कर देंगे तो क्या बन जाएगा, ई नोट बाई टू का square divided by E naught by pi का होल स्क्वायर माइनस वन। और ये बन जाएगा ई नोट स्क्वायर से E naught square cancel out हो जाएगा, ये बन जाएगा pi square by two square, two square का मतलब फोर, तो pi square by four minus one की पावर अंडर वन बाई टू। और जब फाइनली आप इसको सोल्व करोगे तो ये रिपल फैक्टर आपका निकल के आएगा वन पॉइंट टू वन। तो जो आपका हाफ वेव रेक्टिफायर है उसके उसके लिए रिपल फैक्टर की वैल्यू हमारे पास कितनी आई, वन पॉइंट टू फाइव। तो अब इसमें अगली बार हम नेक्स्ट क्लास में फुल वेव रेक्टिफायर डिस्कस करेंगे, उसमें देखेंगे कि रिपल फैक्टर आपका कितना निकल के आता है, फिर दोनों के बीच में कंपैरिजन करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू।